और वहीं अमेरिका और साउथ कोरिया की जबदस वार प्रैक्टिस जारी है आस्मान में अमेरिका और साउथ कोरिया का युद्ध अभ्यास हुआ है उत्तर कोरिया को वार्निंग देने के लिए हवा में वार एक्सिसाइस की गई है जिसमें 20 फाइटर जेट्स के साथ में येलो सी में युद्धा भ्यास किया गया है कुछ दिन पहले ही नॉर्थ कोरिया ने एक मिसाइल टेस्ट किया था उसके बाद में जबावी करवाई में इस तरह की वानिंग देने के लिए एक वार एक्सिसाइस की गई है ये आस्मान की बारूदी ललकार है ये अमेरिका और डेक्षर कोरिया की यलगार है बाग बाग पर विद्वनसक विसाइलों की धंकी देने वाले नॉर्थ कोरिया को आस्मान से चुनोती दे गए अमेरिका और साउथ कोरिया की वायू शक्ती ने नौर्थ कोरिया को अपनी ताकत दिखाए नौर्थ कोरिया के ताना शाह किम जों के बारूदी उपसावे के खिलाफ दोनों देशों के एरफोर्स ने मेगा ड्रिल की यलो सी के उपर अमेरिका और साउथ कोरिया के फाइटर जेट्स उड़े उस युद्धा अभ्यास में दोनों देशों के 20 फाइटर जेट्स ने हिस्सा लिया ड्रिल में 16 फाइटर जेट्स साउथ कोरिया के थे और अमेरिका के 4 फाइटर जेट्स शामिल थे दक्षिर कोरियाई जेट्स में F-35A, F-15K और KF-16 शामिल हुए जबकि अमेरिकी वायू सेना की तरफ से F-16 ने उड़ान फरी दोनों देशों की सेनाओं ने इस वाल्ट व्रिल से नॉर्थ कोरिया की मिसाइल टेस्ट का जवाब दिया उत्तर कोरिया को चेताफनी देने की कोशिश की कि अगर नॉर्थ कोरिया अपनी बारूती हरकतों से बास नहीं आया तो उसका जवाब इसी अन्दास में दिया जाएगा आपको बता दे कि इस जॉइंट एकसेसाइस से एक दिन पहले ही अमेरिका और साउथ कोरिया ने आठ मिसाइल एदागी थी उससे कुछ दिन पहले नॉर्थ कोरिया ने मिसाइल टेस्ट किया था